Namaskar doston, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि जब आप अपने PF account में डेट ऑफ एग्जिट डालने के लिए जाते हैं तो डेट ऑफ एग्जिट डालते समय जब आप डेट सेलेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आप लोगों को रीजन ऑफ लिविंग सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है। वहाँ पर आप क्लिक करते हैं तो बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने खुल जाता है। उसमें से आप लोगों को आप जिस कारण से कंपनी छोड़ रहे हैं वो रीज़न आप लोगों को सिलेक्ट करना होता है। लेकिन दोस्तों बहुत सारे PF मेंबर क्या करते हैं कि वहाँ पर रीजन ऑफ लिविंग डालते समय गलत सेलेक्ट कर लेते हैं, जिसकी वजह से उनका PF का पैसा फंस जाता है। तो दोस्तों PF मेंबर फिर उसे सही करवाने के लिए परेशान रहते हैं कि अब हम इसे किस प्रकार से सही करेंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप लोगों ने भी गलत रीजन ऑफ लिविंग सेलेक्ट कर लिया है तो उसे किस प्रकार से घर बैठे हुए सुधरवा सकते हैं। आप लोगों को कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे आप उसे सही करवा सकते हैं। पूरी प्रोसेस इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। साथ ही आप लोगों को बताऊंगा क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन के बटन दबाकर ऑन जरूर कर लीजिएगा, ताकि दोस्तों जब भी EPFO से रिलेटेड कोई नया वीडियो अपने चैनल पर डाले तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों सब्सक्राइब करने का कोई चार्ज नहीं है, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को EPFO पोर्टल पर लॉगिन हो जाना है, यूनिफाइड पोर्टल पर लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आप लोगों के सामने आ जाएगा। दोस्तों मैंने पहले से लॉगिन कर रखा है, आप लॉगिन होंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आप लोगों के सामने आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा मैनेज का। मैनेज वाले ऑप्शन में जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन देखने को मिलेगा ज्वाइंट डिक्लेरेशन का। तो इस ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों ज्वाइंट डिक्लेरेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को सेलेक्ट मेंबर आईडी का ऑप्शन देखने को मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों सेलेक्ट मेंबर आईडी का आगे यहाँ पे जो है कॉलम देखने को मिलेगा। इस पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जितनी भी कंपनी में आपने काम किया होगा सभी का मेंबर आईडी यहाँ पे शो हो जाएगा। अब दोस्तों आप लोगों को जिस कंपनी में रीजन ऑफ लिविंग गलत अपडेट हो गया है उस कंपनी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, उस कंपनी का मेंबर आईडी यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे गेट डिटेल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों गेट डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा कि आप लोग तीन सेटअप में अपना रीजन ऑफ लिविंग को सही करवा पाएंगे। पहला है अपडेट डिटेल, सबसे पहले आप लोगों को अपना डिटेल अपडेट करना होगा। दूसरे नंबर पे आप लोगों को अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा और तीसरे नंबर पर प्रीव्यू एंड सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करके सबमिट कर देना है। तो थोड़ा नीचे की ओर आएंगे, यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को अपडेट पर्सनल डिटेल देखने को मिलेगा। थोड़ा नीचे की ओर जाएंगे और यहाँ पे आप लोगों को अपडेट सर्विस डिटेल देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे इसी में आप लोगों को यहाँ पे reason of leaving EPF जो गलत अपडेट हो गया है उसको यहाँ पे सही करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को जो पहले से ऐड है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा और यहाँ पे आप लोगों को जो चेंज करना है वो देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे पेंशन के आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोगों को सिलेक्ट पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सिलेक्ट वाला ऑप्शन जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जितनी भी जो आप कंपनी छोड़ने का रीज़न होता है वो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों बहुत सारे Pf मेंबर ने क्या गलती किया है कि छः सात महीने तो काम किया है, छः सात महीने काम करने के बाद उन्होंने क्या किया कि रिटायरमेंट सेलेक्ट कर लिया है रीजन ऑफ लिविंग में। तो दोस्तों अब इसे आप कैसे सुधर पा पाएंगे, तो अगर आप लोगों ने रिटायरमेंट सेलेक्ट कर लिया है तो आप लोगों को यहाँ पे यहाँ पे जो है क्रिएशन शॉर्ट ऑफ सर्विस दिया गया है, इसमें आप लोग क्लिक कर लेना है। इसमें जब आप क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे ये सिलेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे कट का निशान देखने को मिल जाएगा। आप थोड़ा नीचे को आएंगे और यहाँ पे टिक लगाएंगे और यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, सेटअप नंबर वन हमने कंप्लीट कर लिया। अब सेटअप नंबर टू आ गया है अपलोड डॉक्यूमेंट्स का। तो यहाँ पर नीचे को आएंगे और यहाँ पे आप लोगों को सेलेक्ट नंबर वन में यहाँ पे आप लोगों को सेलेक्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। जो डॉक्यूमेंट्स आपको लगने वाला है वो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे दिया गया है letter of establishment on their letter head clearly starting the date of joining and duly signed by the employer authorisation, यानी कि यहाँ पे आप लोगों को वो लेटर अपलोड करना है जिसमें कंपनी द्वारा बताया गया हो कि इसका डेट ऑफ ज्वाइनिंग ये है और इसमें एम्प्लॉयर का साइन भी होना चाहिए और आपका भी साइन होना चाहिए कि एम्प्लॉयर का स्टम्प मोहर लगा होना चाहिए, यानी कि कंपनी के लेटर पैड पे ये चीज़ सब कुछ करवाना है, वो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। दूसरा यहाँ पे रेजिग्नेशन लेटर, तीसरा यहाँ पे टर्मिनेशन लेटर और चौथा यहाँ पे दिया गया दोस्तों कि यहाँ पे एक ऐसा डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए जिसमें कंपनी द्वारा स्टम्प लगाया गया हो और उसे बताया गया हो कि इसका रीज़न ये है कंपनी छोड़ने का, तो उसको आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद अगर दोस्तों ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास अवेलेबल नहीं है तो यहाँ पे अदर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में क्लिक करके और भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पे जो है पहला वाला ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, जो कंपनी का द्वारा जो लेटर दिया गया है वो यहाँ पे हम लोग सिलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि मैंने यहाँ पे लेटर बनवा रखा है। और यहाँ पे चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना पीडीएफ अपलोड कर देंगे। उसके बाद दोस्तों दूसरे में यहाँ पे क्लिक करेंगे सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर और दूसरे में जैसे ही देखेंगे तो यहाँ पे मैंने पहला जो सिलेक्ट कर लिया है वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को इनमें से कोई सा एक सेलेक्ट करना है तो यहाँ पे मैं अदर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेता हूँ और अदर तो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में मैं यहाँ पे चूज फाइल पर क्लिक करके अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों का जो है दो सेटअप कंप्लीट हो गया। अब तीसरा सेटअप आप लोगों का आ गया प्रीव्यू एंड सबमिट। तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा आपने क्या जो है करेक्शन करने के लिए दिया है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट्स देख सकते हैं, आपने जो डॉक्यूमेंट्स लगाया है उसका दोस्तों थोड़ा नीचे को रहेंगे और यहाँ पे टिक लगाएंगे और उसके बाद यहाँ पे टिक लगाएंगे और गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
जैसे दोस्तों गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जैसे देखते लिखा हुआ आ गया कि आपका रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया गया है, उस ओटीपी को यहाँ पर डालेंगे, कैप्चा को यहाँ पर डालेंगे और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा और आपके एम्प्लॉयर के पास चला जाएगा। अब आपके एम्प्लॉयर द्वारा सारी डिटेल चेक किया जाएगा, आपने जो डॉक्यूमेंट्स लगाए वो डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई किया जाएगा। अगर सब कुछ सही पाया जाता है तो एम्प्लॉयर द्वारा अप्रूवल मिलने के बाद Epfo ऑफिस में भेज दिया जाएगा और Epfo ऑफिस में अगर सब कुछ सही पाया जाता है तो आपका रीजन ऑफ लिविंग अपडेट कर दिया जाएगा, सही कर दिया जाएगा। उसके बाद आप अपना Pf का पैसा निकाल सकते हैं या ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पूरा प्रोसेस आप लोगों को नहीं दिखाने वाला हूँ, सब यहाँ तक मैंने समझा दिया है। इसके बाद केवल सबमिट सबमिट होना बाकी है, क्योंकि दोस्तों मेरा जो है गलत नहीं है, मेरा सही है, लेकिन बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि इसे किस प्रकार सही करेंगे, तो मैंने यहाँ पे आप लोगों को बता दिया है, पूरी जानकारी दे दी है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।